आप सभी का एक बहुत बड़ा जो कमेंट सेक्शन है वो भरा पड़ा है कि बारहवीं की परीक्षाएँ होंगी या नहीं होंगी। तो आपको मैं ख़ास तौर से बता दूँ, चाहे CBSE हो, आरबीएससी हो, एचबीएससी हो या कोई भी बोर्ड हो, मतलब एनी बोर्ड हो, पूरे हिंदुस्तान के बोर्ड की बात कर रहा हूँ, बारहवीं की परीक्षाएँ होंगी ही होंगी, चाहे वो किसी भी माध्यम से ले, ऑनलाइन ले या ऑफलाइन ले। अभी जो मीटिंग हुई है आज की डेट में, उसमें बताया जा रहा है कि आपकी परीक्षाएँ ऑफलाइन यानी कि रिटर्न माध्यम से ली जाएंगी। और इसकी जो अपडेट है मैं क्लियर बता देता हूँ आपको क्या-क्या बातें हुई हैं जिसमें आपको जानना ज़रूरी है। ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे, केवल दो मिनट में आपकी सारे डिस्कशन को ख़त्म कर देता हूँ और आपकी जितनी भी परेशानियाँ उसका सोल्यूशन बता देता हूँ। जैसा कि मैंने इससे पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आपको बताया था कि छत्तीसगढ़ का जो ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम है वो बोर्ड ले रहा है, एक जून से उनकी परीक्षाएँ शुरू हैं, वो घर पे ही अपने एग्ज़ाम देंगे, उनको आंसर शीट और जो क्वेश्चन पेपर है वो दोनों चीज़ें घर पे मिलेंगी, उनको अपने घर पे ही एग्ज़ाम देना है, रिटर्न में लिखना है। उसके बाद में पाँच दिन का समय है, सारे सब्जेक्ट्स लिख करके उनको सबमिट करना है, उसी बेसिस पे उनका रिजल्ट तैयार होगा। अभी हम बात करें CBSE की और दूसरे जो एमपी बोर्ड के भी कमेंट्स काफ़ी आए हैं, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि बारहवीं की बारहवीं के एग्ज़ाम होंगे ही होंगे। इस गलतफहमी में मैं बहुत स्टार्टिंग से बोल रहा हूँ, बारहवीं को आराम से पास करना कोई इनके पास विकल्प नहीं है, क्योंकि बारहवीं के बाद आप स्कूल में नहीं रहेंगे, आप सीधे जाएंगे कॉलेज में। और कॉलेज में जाने के लिए अगर सारे बच्चों को पास कर दिया जाए तो ये सोचिए कि एक कॉलेज में लिमिटेड सीट होती है, साठ सीटें होती हैं इंजीनियरिंग में। अगर मैं बात करूँ एक एग्जाम्पल के तौर पे, अगर साठ सीट में साठ स्टूडेंट ही जाएंगे तो अगर पास कर दिए सारे हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट, तो वो साठ बच्चे तो जाए, चालीस परसेंट बच्चे कहाँ जाएंगे जो इंजीनियरिंग में एडमिशन लेने के लिए होंगे, क्योंकि उनकी परसेंटेज तो ऑलरेडी अच्छी बन चुकी होगी, बिना एग्जाम दिए पास हो रहे हैं, क्योंकि उनको पास किया जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है रिजल्ट तो हंड्रेड परसेंट जाना है। तो ये बहुत बड़ी एक चुनौती है बोर्ड के सामने, और बोर्ड किसी भी हालत में बारहवीं क्लास को पास नहीं करेगा, चाहे आंतरिक मूल्यांकन बोलिए चाहे कोई भी मेथड बोलिए। बोर्ड पास कराने के लिए ज़रूर आपको लिखित परीक्षा लेगा, चाहे वो ऑनलाइन ले या ऑफलाइन ले। जो CBSE बोल रहा है, CBSE क्या बोल रहा है कि कोरोना काल में बारहवीं की परीक्षा लेंगे ही लेंगे, यानी कि होगी होगी। आप साइड के स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो मैसेज मैं पढ़ रहा हूँ उसमें से आपको सारी डिटेल मैं दिखा रहा हूँ। तो कोरोना काल में बारहवीं की परीक्षाएं होंगी ही होंगी, ये सूत्र बता रहे हैं अभी जो मीडिया में अभी अभी मीटिंग हुई है उसके दौरान। और दूसरी बात बताऊं, बारहवीं के लिए जो उन्नीस विषयों की परीक्षा होगी जिसमें कोर सब्जेक्ट, मेन सब्जेक्ट को शामिल किया गया है। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊं तो अगर साइंस स्ट्रीम और आपका आर्ट्स स्ट्रीम और कॉमर्स स्ट्रीम की बात करें तो इसमें सभी सब्जेक्ट जो आपके मेन होते हैं, जिसमें आपको हिंदी और इंग्लिश को छोड़ दें तो आपके जो भी सब्जेक्ट्स होते हैं, हिंदी इंग्लिश भी शामिल किया जाएगा। उन्नीस सब्जेक्ट टोटल हैं, जहां पर जो सब्जेक्ट गवर्नमेंट के हिसाब से सूटेबल है, जिसकी आवश्यकता पड़ेगी हायर डिग्री में, वो सब्जेक्ट शामिल किए गए हैं। तो उसमें आपका जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, ये सब सब्जेक्ट जो हैं ये आपके मेन इंपॉर्टेंट है। पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सब इंपॉर्टेंट है आपके। तो इस तरह से जो मेन सब्जेक्ट्स हैं उनको शामिल किया गया है। और उसके अलावा मैंने बता दिया आपकी मेन सब्जेक्ट्स के ही एग्ज़ाम होंगे। जो CBSE के पास बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं लेकिन वो सभी के एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराएगी। दूसरा यहाँ पे बोला गया है कि सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार जो है बैठक में बारहवीं की परीक्षा आयोजित कराने पर सहमति बन चुकी है और परीक्षा में वैकल्पिक प्रश्न पूछे जाएँगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। अगर सब्जेक्टिव पूछते तो भी आपको उस बुक से उतना ही पढ़ना है जितना आप ऑब्जेक्टिव के लिए पढ़ेंगे, क्योंकि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आएगा आपको नहीं पता है। तो अगर वो सब्जेक्टिव लेते हैं तो भी आपको तैयार रहना है, ऑब्जेक्टिव लेते हैं तो भी आपको तैयार रहना है। यानी कि क्वेश्चन पेपर आपको जब भी सॉल्व करना है, या ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव हो, आपको बुक तो पूरी पढ़नी होगी। तो आपको अभी प्रिपरेशन अपनी तैयार रखनी है और आपका एग्ज़ाम जल्द ही जस्ट इस मंथ मंथ के बाद में आपके एग्ज़ाम्स शुरू करवाने की पूरी तैयारी कर दी जाएगी। और कब हो रही है एग्ज़ाम ये भी बताता हूँ मैं आपको। तो आगे देखिए, दिल्ली को छोड़ करके केवल दिल्ली ही एक सेंटर है जो मना कर रहा है कि अभी हम तैयार नहीं है, बाकी उसके अलावा पूरे हिंदुस्तान के राज्य सहमति में अपने आप को हाजिर कर चुके हैं। उनका जवाब जो है हाँ में है, केवल दिल्ली को सेंटर को छोड़ करके। दिल्ली अभी अपने आप को मानसिक रूप से या फिजिकल तौर से दोनों तरह से वो फिजिकली और मेंटली प्रिपेयर नहीं कर पा रहा है एग्ज़ाम करवाने के लिए, क्योंकि दिल्ली में जानते हैं आप सेंटर है, पॉलिटिक्स बहुत चलती है, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें चलती रहती हैं और इस वजह से थोड़ा सा आ, मतलब ऐसा है। लेकिन दिल्ली के एक अकेले असहमत रहने से ये बोर्ड परीक्षाएँ नहीं टाली जा सकती, क्योंकि सारे राज्य तैयार हैं और अपने अपने हिसाब से वो एग्ज़ाम लेंगे। मैं टेंथ की बात नहीं कर रहा हूँ, ट्वेल्थ की बात कर रहा हूँ। टेंथ को पास किया जा सकता है क्योंकि वो टेंथ में से इलेवंथ में जाएंगे, वो स्कूल में ही रहेंगे, वो डिग्री में नहीं जा रहे हैं। इसके बाद मैं आपको बता दूं, दिल्ली को छोड़ करके सभी राज्य बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए तैयार है और परीक्षा ऑफलाइन मोड में ही आयोजित की जाएगी। वहीं CBSE का कहना है कि वह जून के आखिरी यानी नेक्स्ट मंथ के लास्ट में जो है आपके एग्ज़ाम को कंडक्ट करा सकता है। यानी कि आप प्रिपेयर रहिए कि केवल आपके पास अब 30 दिन बचे हैं, आज से अगर जोड़ेंगे तो 21-22 तारीख तक आपके पास टाइम है। उसके बाद में आपके एग्ज़ाम्स शुरू हो जाएंगे। जैसे जैसे अभी आप देख रहे हैं कि केसेस कम हो रहे हैं, सब कुछ कंट्रोल हो रहा है, लॉकडाउन बहुत जगह लगाया गया, सब कुछ कंट्रोल किया गया और और भी कंट्रोल करना पड़ेगा तो करेंगे, लेकिन आपके एग्ज़ाम्स ज़रूर कराया जाएगा, किसी भी माध्यम से कराया जाए। ज़रूरी नहीं है कि आने वाले समय में आपका ये ऑफलाइन की जगह ऑनलाइन भी हो सकता है। हो सकता है कि आप एट प्रेजेंट जो अभी छत्तीसगढ़ बोर्ड ने लागू किया अपना नियम कि वो घर से ही परीक्षा दें, तो आप भी घर से परीक्षा देंगे, लेकिन आपको उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। सपोज़ करिए कि आपको एग्ज़ाम देने के लिए सेंटर जाना पड़ा तो आपको प्रिपेयर रहना होगा, मेंटली प्रिपेयर रहिए, फिजिकली प्रिपेयर रहिए। इसके बाद मैं अगर बात कर दूं तो एक सुझाव और आया है मंत्रियों का, और उसमें जो है दिल्ली के उप मुख्यमंत्री आप जानते हैं मनीष सिसोदिया, उनका एक विचार है, उन्होंने अपने विचार प्रकट किए हैं कि सिसोदिया का कहना है कि छात्रों को पहले टीकाकरण कर दिया जाए, तो उसके बाद में उनका एग्ज़ाम लिया जाए। यानी कि जो टीकाकरण अभी 18 से 45 साल के उम्र के आदमियों को लग रही है, वो टीकाकरण आपको भी किया जाए ताकि आपके ऊपर जो है कोरोना का इम्पैक्ट ना पड़े। यानी कि टीकाकरण की तैयारी भी करने की बात की गई है। यानी कि आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है कि आपके एग्ज़ाम होने ही होने हैं, तो मेंटली बिल्कुल प्रिपेयर रहिए। फालतू के अफवाहों में और अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए मत सोचिए कि एग्ज़ाम नहीं होंगे, ये बहुत बड़ी गलती करेंगे आप। और देखिए, एग्ज़ाम अगर देने हैं तो देने ही हैं। इतनी साल आपने मेहनत करी है पूरे साल पढ़ पढ़ के, तो उस मेहनत का रंग भी आपको लाना है। भले ही बाद में क्या होता है वो हम नहीं कह सकते हैं कि कैसी सिचुएशन कल के दिन बनेगी, लेकिन आज की सिचुएशन ये है कि आपको एग्ज़ाम देना है। और पॉसिबिलिटी आपको बता देता हूँ मैं, प्रोबेबिलिटी आपने पढ़ी है अपने चैप्टर्स में, टेंथ में पढ़ी है, ट्वेल्थ में भी प्रोबेबिलिटी है आपके। तो प्रोबेबिलिटी ये कहती है कि आपके एग्ज़ाम जो अगर कैंसिल होते हैं तो उसके चांसेस हैं zero point zero one percent, zero point zero one percent यानी कि नेग्लिजिबल, ना के बराबर। यानी कि आपके पोस्टपोन होने के, कैंसिल होने के चांसेस पोस्टपोन हो सकते हैं, लेकिन कैंसिल होने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर है। आपके एग्ज़ाम अगर जून में नहीं तो जुलाई में भी कंडक्ट किए जा सकते हैं और जुलाई में नहीं तो अगस्त में भी जा सकते हैं। एग्ज़ाम वो कहीं भी ले सकते हैं, आपका रिजल्ट जल्द से जल्द तैयार करने की वो कोशिश करेंगे। तो आपको मेंटली पूरा प्रिपेयर रहना है। उसके अलावा मैंने जैसे बता दिया आपको, सभी विषयों के एग्ज़ाम ना लेते हुए केवल केवल मेन और कोर सब्जेक्ट के लिए जाएंगे एग्ज़ाम। वही आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट है कि आप अपने जो भी आपने सब्जेक्ट ले रखे हैं उन पर फोकस करें, उनकी तैयारी अच्छे से करें। और अगर आपके पास ये डाउट मन में आता है कि नहीं एग्ज़ाम कैंसिल हो जाना चाहिए, हमें कोरोना हो जाएगा, तो ये चीज़ें चिंता करने से कुछ नहीं होता। आप भी जानते हैं, आप घर में बैठे हैं, दुनिया काम कर रही है, जिसको हो रहा है वो शायद सावधानी नहीं बरत रहा या फिर जो भी है वो अपनी कुछ ना कुछ नियमों का उल्लंघन करता है, तो इसी वजह से ये सब चीज़ होती है। अदरवाइज़ अगर ऐसा होता कि कोरोना घर में बैठे बैठे या फिर काम पे जाने वालों को सभी को हो जाता तो अब तक तो आधी जनसंख्या ख़त्म हो चुकी होती। अगर आप सिंपली देखें तो बहुत आ, सिंपल वर्ड में मैंने बताया कि ये चीज़ें ऐसे नहीं होती हैं और इसका इम्पैक्ट जिसका शरीरी शरीर शारीरिक तौर से जो कोई बीमार है उसके ऊपर ही होता है। तो अपने आप को मेंटली प्रिपेयर रखिए एग्जाम के लिए, आपके बेस्ट ऑफ लक। और जो भी आपके एग्जाम की शेड्यूल डेट शीट आएगी उसको मैं जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा। Thank you very much for watching this video.